आज की video में उन लोगों के लिए लेके आई हूँ जिन्हें बिल्कुल भी सिलाई नहीं आती, वो भी इस video को देखने के बाद बड़े ही आसानी से suit ki cutting कर सकते हैं। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए मैंने ये दो मीटर कपड़ा लिया है। देखिए मैंने ये suit लिया है और जो मुझे suit ki cutting करनी है वह मैं इस suit के हिसाब से करूँगी। आप भी अपना एक suit ले लें जिस हिसाब से आपको इसकी cutting करनी है। देखिए मैंने कपड़े को इस तरीके से चार तह में फोल्ड कर दिया है। ये देखिए ये बंद साइड है, ये देखिए ये दो बंद है और ये देखिए खुली साइड है और इधर से देखिए दो बंद साइड है और ये खुली साइड है। उसके बाद में आपको अपना suit लेना है, जिस नापे का आप इसे बनाना चाहते हैं उस नापे का आपको suit लेना है। ये देखिए ये मैंने suit लिया है और आपको इसे बिल्कुल इकसार करके इसके ऊपर रख देना है। ये देखिए मैंने इसे बिल्कुल इकसार करके इस कपड़े के ऊपर रख दिया है, उसी तरीके से आपको रख देना है। उसके बाद में देखिए सबसे पहले ये कपड़ा जो ऊंचा नीचा हो रहा है, देखिए मैं इस तरीके से आधे इंच के करीब निशान लगाऊंगी, इसे इकसार कर दूंगी। देखिए उसके बाद में ये जो गला बनना है इस तरीके से देखिए हम इसके अंदर निशान लगाएंगे बिल्कुल इसी तरीके से। और देखिए यहाँ तक लगाएंगे ये जो सिलाई है। और उसके बाद में आधा इंच हम इस तरीके से देखिए छोड़ के ऊपर निशान लगाएंगे सिलाई के लिए और यहाँ से भी आधा इंच लेंगे। देखिए यहाँ पे निशान लगाने के बाद आपको नीचे आना है और ये देखिए दो इंच का मैं इसके अंदर मार्जिन लूँगी और इस तरीके से इसे सीधा कर दूंगी। सबसे पहले आपको इस तरीके से नीचे का और ऊपर का मार्जिन ले लेना है और देखिए उसके बाद में हम यहाँ से निशान लगाएंगे। और यहाँ से ये देखिए ये हमारे हिप हैं, तो यहाँ से हम इसे इस तरीके से सीधा कर देंगे। उसके बाद में आपको यहाँ पे डेढ़ इंची का मार्जिन लेना है और देखिए इस तरीके से इसे सीधा कर देंगे।
और इस तरीके से इस निशान को नीचे तक ले जाएंगे। देखिए इसके बाद में आपको बाजू को इस तरीके से करना है और ये देखिए इस तरीके से आपको निशान लगाने हैं। इसे इस तरीके से करते जाना है आपको बाजू को। और देखिए उसके बाद में आपको यहाँ से आधे इंच के करीब इधर बढ़ा देना है। ये जब हम इसके अंदर आर्म होल की सिलाई डालेंगे तो ये आधा इंच सिलाई में चला जाएगा। इसे हम देखिए सीधा कर देंगे ऊपर तक। ये देखिए जिस तरीके से मैंने इसके निशान लगाए हैं उसी तरीके से आपको इसके निशान लगाने हैं और उसके बाद में आपको इसकी cutting कर देनी है। देखिए आपको इसकी cutting जो करनी है वो आपको देखिए इस निशान पे करनी है, ये जो हमने मार्जिन का लिया है। ये देखिए मैंने इसकी cutting कर ली है। उसके बाद में आपको इसके अंदर से एक पार्ट निकाल के अलग रख देना है। और ये देखिए जो एक पार्ट है इसे आपको इसी तरीके से बिछा लेना है। ये देखिए मैंने इसके अंदर से एक पार्ट निकाल के अलग रख दिया है और एक पार्ट को इस तरीके से बिछा लिया है। उसके बाद में देखिए इस गले की लंबाई में दो इंच बढ़ा दूंगी और इस तरीके से इसकी गोलाई कर दूंगी। और उसके बाद में ये जो इसके आर्म होल हैं इसकी हम गोलाई कर देंगे। और उसके बाद में आपको उसकी cutting कर देनी है।
इन दोनों पार्टों को मैं एक साथ रख दूंगी और अब हम बाजू की cutting करेंगे। ये देखिए बाजू की cutting के लिए मैंने कपड़े को इस तरीके से चार ते में फोल्ड कर दिया है। ये देखिए दो बनते ये रही और दो बनते ये रही और ये देखिए इधर से चारों साइड खुली हुई हैं और इधर से देखिए चारों साइड खुली हुई हैं और इधर से चारों साइड बंद हैं। उसी तरीके से आपको कपड़े को फोल्ड करना है। फिर आपको suit लेना है और इस तरीके से इसे इसके ऊपर रखना है। ये देखिए इसे हम इस तरीके से करेंगे और इसी तरीके से हम इसकी गोलाई कर देंगे। ये देखिए जिस तरीके से हमारे इस वाली बाजू के आर्म होल की गोलाई है, सेम हमें इसी तरीके से इस वाली बाजू के आर्म होल की गोलाई करनी है। ये देखिए आपको यहीं तक इसकी गोलाई करनी है और फिर आपको यहाँ से इसे इस तरीके से सीधा कर देना है। और देखिए यहाँ पे आपको फिर निशान लगाने हैं, आधे इंच का मार्जिन लेंगे हम सिलाई के लिए और इसी तरीके से इसकी भी हम गोलाई कर देंगे। उसके बाद में आपको suit लेना है और उसकी बाजू को इस तरीके से इसके ऊपर रखना है। उसके बाद में आपको यहाँ पे एक इंची का मार्जिन लेना है। ये मार्जिन हमारा नीचे मोहरी फोल्ड होने में चला जाएगा। उसके बाद में आपको यहाँ पे इस तरीके से मोहरी के निशान लगाने हैं। और देखिए उसके बाद में आपको इस तरीके से इंची टेप को रखना है और इस निशान को इस तरीके से मिला देना है। और उसके बाद में आपको यहाँ पे डेढ़ इंची का मार्जिन लेना है सिलाई के लिए। और उसके बाद में आपको इस तरीके से इंची टेप को रखना है और इस निशान को मिला देना है। और उसके बाद में आपको इस निशान को नीचे तक मिला देना है। ये देखिए मैं आपको इस निशान को सीधा करके दिखाती हूँ। ये जो मैंने मार्जिन लिया है ये मोहरी फोल्ड होने में चला जाएगा और ये जो मैंने आधे इंच का मार्जिन लिया है ये हमारा सिलाई में चला जाएगा। जिस तरीके से मैंने आपको इसके निशान लगा के दिखाए हैं उसी तरीके से आपको इसके निशान लगाने हैं और उसके बाद में आपको इसकी cutting कर देनी है। और उसके बाद में आपको यहाँ पे बीच में एक कट लगाना है ताकि हमें बाजू का बीच का सेंटर पता चल सके। और उसके बाद में देखिए हम बाजू की इस तरीके से गोलाई कर देंगे।
उसके बाद में देखिए इस तरीके से मैं इसके अंदर कट लगाऊंगी और ये कट मैंने इसलिए लगाया है ताकि जब हम इसके अंदर बाजू अटैच करें तो हमें कोई भी कन्फ्यूज़न ना हो कि हमारा गोलाई वाला हिस्सा कहाँ है।
तो आप देख सकते हैं हमारे suit ki cutting कंप्लीट हो चुकी है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हम आपके लिए इसी तरीके की वीडियो लाते रहेंगे।